नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो JTET परीक्षा का फॉर्म भरे जा रहे हैं, आप सभी भी फॉर्म भर चुके होंगे, सभी परीक्षा की तैयारी में लग चुके होंगे। तो आपको देखिए बाज़ार में बहुत से बाजारू किताब आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर डिसीजन करना है कि कौन सी किताब से पढ़ी जाए जिससे कि आपको अच्छे मार्क्स आ सके। तो देखिए यहाँ पर जो विज्ञापन निकला हुआ है उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि आपको JCERT यानी जैक की जो किताब बनी हुई है उसी किताब को पढ़ना है। तो आप सभी JCERT Jack की किताब से तैयारी शुरू कर चुके होंगे। तो जिनके पास JCERT Jack की किताब है तो किताब से अवश्य पढ़ लेंगे, और जिनके पास नहीं है उनके लिए हम यहाँ पर हर किताब को यानी JCERT का सिक्स टू टेन तक का आपको यहाँ पर सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं। सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज चैप्टर आपको मिल रहा है। तो आप सभी अगर चाहते हैं घर बैठे अच्छे से तैयारी हो और वहाँ पर जो है आपका अच्छे मार्क्स भी आए, कम प्रश्न पढ़ें और अधिक यहाँ से प्रश्न भिड़े, तो उसके लिए बस एक ही विकल्प है, वो है आपका JCERT text book. ठीक है, JCERT text book या जैक का मॉडल पाठ्यक्रम को आप सभी यहाँ से देखना कभी भी नहीं भूलिएगा। तो अभी देखिए इसकी कीमत एक एक हज़ार रुपये थी, लेकिन आप सभी अभ्यर्थियों के मांग को देखते हुए इसी कीमत अभी पाँच सौ रुपये कर दी गई है। तो आप सभी वीडियो देखने के बाद mobile number nine six three one zero five four two two six पर अभी संपर्क करके अवश्य जुड़ जाइएगा, क्योंकि यहाँ से देखिए आपको जो है हंड्रेड परसेंट पास होने की गारंटी रहेगी। तो आपको यहाँ पर सारा कुछ जो है आपकी सुविधा को देखते हुए सारा पीडीएफ, सारा नोट्स और साथ में प्रैक्टिस सेट, सारी चीज़ों की तैयारी आपको करवाई जा रही है, वो भी JCERT text book से, जो कि आपको हंड्रेड परसेंट भिड़ना ही है, यहीं से प्रश्न ज़्यादा करके आएगा। तो आप कहीं भी जुड़े हैं, यहाँ से जुड़ने का अवश्य पर यह प्रयास कीजिएगा। परीक्षा में दो दिन भी समय बचा है तो नोट्स लेकर अवश्य पढ़ लीजिएगा। चले चलते हैं महत्वपूर्ण
का प्रैक्टिस सेट सेवन लेकर के आए हुए, ठीक है, हिंदी का प्रैक्टिस सेट सेवन। इसके पहले आपने हिंदी का अगर प्रैक्टिस सेट छः तक नहीं देखे तो आप सभी देख लीजिएगा। और हिंदी सेशन यदि आपका क्षेत्रीय भाषा हो तो भी, क्षेत्रीय भाषा हो तो भी और सामान्य भाषा हो तो भी, सामान्य भाषा जो पंद्रह अंक के लिए सभी के लिए अनिवार्य किया गया है और क्षेत्रीय भाषा जो तीस अंक के लिए किया गया है, दोनों के लिए यह वीडियो बहुत ही आपको महत्वपूर्ण रखेगा, क्योंकि यहाँ से यदि आप रिवीजन कर रहे हैं तो आप समझिए कि हर एक प्रश्न ग्रामर सेक्शन का आपको कंप्लीट हो गया है। ठीक है, तो आप हिंदी का प्रैक्टिस सेट सेवन देखिएगा और कितना सही कर पाते हैं उसको आप ज़रूर हमको कमेंट कीजिएगा देखने के बाद। ठीक है, चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह है। अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह है। ठीक है, देखिए कारक जो चैप्टर है यहाँ से एक प्रश्न देखिए आपका एग्जाम में आता है। ठीक है, कारक का वीडियो और पीडीएफ दोनों कंप्लीट बना हुआ है। जो अब तक नहीं जुड़े हैं वो जुड़ करके यहाँ से हिंदी के लिए तो आपको पंद्रह में पंद्रह और तीस में अट्ठाईस उनतीस जरूर आ जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ से जुड़ करके जरूर तैयारी कर लीजिएगा। तो चलिए प्रश्न है, अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह क्या होता है। ठीक है, तो अधिकरण कारक का जो विभक्ति चिन्ह होता है वो होता है में पर। क्या होता है? में या पर होता है। ठीक है, किस में है? ए में है। ए में में या पर है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, जो हमसे पीडीएफ परचेज करके पढ़ रहे हैं उनके लिए इस तरह बनाया बनाया हुआ सब चला जाता है। देखिए आप यूट्यूब पर से इसका स्क्रीनशॉट लेकर के ज़्यादा अच्छा से नहीं पढ़ सकते हैं, आपको बहुत ही कम कीमत पर सारा चीज़ हम आपको प्रोवाइड कर देते हैं। तो आप सभी जुड़ जाइए केवल व्हाट्सअप चैनल के माध्यम से, हमारा व्हाट्सअप के माध्यम से आप जुड़ेंगे तो आपको समझिए ऑनलाइन यहाँ से वो सारा कुछ आपको मिलते रहेगा और आपका गाइडलाइन भी होते रहेगा, जिससे आपको यहाँ पर टेट निकलना बिल्कुल आसान हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा प्रश्न। अंधे लोगों के लिए, अंधे लोगों के लिए संकेत, अंधे लोगों के लिए, यहाँ देखिए अंधे लोगों के लिए संकेत या चिन्हों के रूप में लिखने पढ़ने के माध्यम को क्या कहते हैं? ठीक है, ब्रेल लिपि, देवनागरी लिपि, जर्मन लिपि या रोमन लिपि। ठीक है, अंधे लोगों को पढ़ने के लिए एक संकेत चिन्ह का किताब बना हुआ रहता है, वो लिखने पढ़ने के लिए के माध्यम से उसको क्या कहा जाता है आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो देखिए उसको हम लोग कहते हैं ब्रेल लिपि। उसको क्या कहते हैं? ब्रेल लिपि के नाम से हम लोग जानते हैं उसको। ठीक है, तो ब्रेल लिपि क्या है? अंधे लोगों को लिखने पढ़ने का एक सशक्त माध्यम है जो कि खुरदुरे होते हैं और उसको छू करके लोग पढ़ते हैं, तो वो माध्यम जो है आपका ब्रेल लिपि है। क्लियर हो गया ना आपको? चलिए क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखिएगा आप, अगला अगला देखेंगे हम यहाँ पर निश्चल का सही सही संधि विच्छेद है। देखिए संधि विच्छेद से एक प्रश्न आपका आ रहा है, कंफर्म रहिएगा। और ये प्रश्न आप जितना देख रहे हैं सब किसी न किसी राज्य के शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछा हुआ है। ये नहीं समझिएगा कि कहीं से नहीं आया हुआ और इसी तरह हमको दिया हुआ, नहीं, सभी प्रश्न हर राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछे गए हैं और सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न ही निकाल करके आपको हम सिर्फ ला रहे हैं। ठीक है, तो आप सभी यहाँ पर जरूर देख लीजिएगा। निश्चल का सही संधि विच्छेद है, आपको बताना है क्या होगा। ठीक है, नी जोड़ चल, नी जोड़ चल, निस जोड़ चल या निस जोड़ चल, क्या होगा आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए निश्चल का जो सही संधि विच्छेद होता है वो आपका होता है, देखिए नी, क्या होता है, नी और जोड़ चल। ठीक है, आपको पूछा है कि यह कौन संधि है, अब पूछा है कि इसमें यह कौन संधि है, तो आप देखिएगा इस पर क्या लगा हुआ, विसर्ग लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? विसर्ग लगा हुआ है। ठीक है, तो यह विसर्ग चिन्ह है, इसलिए कौन सी संधि में जाएगा, तो विसर्ग संधि में जाएगा। किसमें जाएगा? विसर्ग संधि में चला जाएगा। क्लियर हो गया ना? चलिए ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न है आपका, राजा भिक्षुक को दान देता है, राजा भिक्षुक को दान देता है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? देखिए कारक एकदम कंप्लीट कर लीजिए, आपको तो हम कारक ही अभी और संधि विच्छेद और समास ये सारा चीज़ को हम आपको प्रैक्टिस सेट अभी करवा दे रहे हैं, जिससे कि आपको ये सब चीज़ छूटे नहीं और एक प्रश्न आपके एग्जाम में रहेगा ही सबसे, तो सबको कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, और जो नहीं जुड़े हैं अभी कभी देखने के बाद जरूर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप माध्यम से जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पर हर दिन आपको नए नए चीज़ को हम देते रहते हैं और वहाँ से तैयारी कीजिएगा तो JTET एक सौ एक परसेंट आपको निकलना एकदम फिक्स हो गया है। ठीक है, तो आप सभी अभी अपना यहाँ पर उम्मीदवारी फिक्स कीजिए JTET निकालने के लिए आप सभी जुड़ जाइए, क्योंकि देखिए हैंड रिटन नोट्स ऐसा नोट्स है आपको हम बता देते हैं जो बाजार में उपलब्ध होता नहीं है, और वहाँ तो लोग पुराने पुराने किताब को ही सिर्फ छाप करके आपको पढ़ने के लिए दे दिए हैं, आप पढ़ लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आना जो है यहीं से आएगा, क्योंकि ये आपको जे सी आर टी जैक के किताब से हमने बनाया है और उसके बाद विभिन्न राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा को देख करके लाया गया है, ठीक है। राजा भिक्षुक को दान देता है, इस वाक्य में कौन सा कारक आपको बताना, ठीक है, कर्ता कारक, अपादान कारक, संप्रदान कारक या संबोधन कारक, क्या होगा, ठीक है। तो देखिए कर्ता कारक का तो यह चिन्ह है नहीं, अपादान में अलग होता है, संप्रदान में देखिए होता क्या है, जब कोई वस्तु किसी को दान स्वरूप कोई दे देता है, कोई वस्तु किसी को कोई दान स्वरूप दे देता है तो उसको हम लोग संप्रदान कारक कहते हैं, ठीक है। तो राजा भिक्षुक को दान देता है, इस वाक्य में कौन सा कारक है, तो राजा भिक्षुक को दान देता है, यहाँ पर राजा ने दान दिया है। अगर किसी चीज को यदि वाक्य में लगे कि कोई व्यक्ति किसी को कुछ दे रहा है, किसी को कोई भी चीज़ दे रहा हो, दान कर रहा हो, तो वह संप्रदान कारक में जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ विभक्ति चिन्ह को देख करके आपको कुछ भी नहीं सोचना है, यहाँ सिर्फ देखना है कि कोई ऐसा वाक्य है जिसमें किसी को कोई दान दे रहा हो, कोई गिफ्ट कर रहा हो, कोई किसी को दे रहा हो कुछ भी, वो सभी संप्रदान कारक के अंतर्गत जाता है। तो राजा भिक्षुक को दान देता है, यानी राजा जो है दान दे रहे हैं किसको, भिक्षुक गरीब को, तो यह कौन सा कारक है, याद रखिएगा संप्रदान कारक है। क्लियर हो गया होगा ना। देखिए ऐसे तो हम एक बार आपको बता दिए हैं, लेकिन फिर यहाँ कंपटीशन जो आपको प्रैक्टिस सेट चल रहा है उसमें यदि आप बनाने लगे तो समझिए कि आपको क्लियर हो गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर नोट्स बना हुआ है, जिस वाक्य में किसी को कुछ भी चीज़ दिया जाता है या दान दिया जाता है तो यह संप्रदान कारक के अंतर्गत आता है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। क्लियर हो गया ना। चलिए अगला देखिएगा, भाषा की सबसे छोटी इकाई है, आपको बताना है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन है, वर्ण है, ध्वनि है, शब्द है या कोई नहीं, ठीक है। ये प्रश्न बार बार आपके JTET में भी पूछा गया था, UP TET, MP TET, CG TET सब में ही प्रश्न आया है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई को हम लोग वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं, भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होती है, याद रखिएगा। क्लियर। चलिए अगला लिखिएगा, सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद है। सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद क्या होगा आपको बताना है। सप्तऋषि या सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद क्या है? सप्तर जोड़ ऋषि, सप्तह जोड़ ऋषि, सप्त जोड़ ऋषि, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद क्या है आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए इसका सही संधि विच्छेद जो आपका है वो है सप्त जोड़ ऋषि, सप्त जोड़ ऋषि सप्तर्षि होता है। क्लियर, सप्त जोड़ ऋषि सप्तर्षि होता है, हो गया ना। चलिए अगला देखिएगा, पिताजी माँ को साड़ी खरीद कर दिए, वाक्य में कौन सा कारक है? पिताजी माँ को साड़ी खरीद कर दिए, वाक्य में कौन सा कारक है बताना है आपको। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिएगा। कर्ता कारक, कर्म कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, किसमें जाएगा बताइए हमें। तो यहाँ देखिए, पिताजी माँ को साड़ी खरीद कर दिए, मतलब इस वाक्य में पिताजी जो है माँ को कुछ दे रहे हैं, कुछ नहीं साड़ी दे रहे हैं। तो जिसमें किसी को कोई दान स्वरूप देता है, कोई भी चीज़ दे देता है, तो वह वाक्य अगर लगे कि किसी कोई जो है यहाँ पर किसी को कुछ दे रहा हो, तो वह जो है आपको संप्रदान कारक में डालिएगा। राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, संप्रदान कारक हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ नीचे लिख भी दिए हैं, किसी को कुछ भी चीज़ देना, दान देना, लेकर देना, यह सभी संप्रदान कारक के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए अगला, वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहा जाता है? ठीक है, वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहा जाता है? वाक्य, शब्द, ध्वनि, कोई नहीं। देखिए आपको लग रहा है ना कि इसमें से कोई ऑप्शन नहीं होगा, क्या आप लोगों को लग रहा है? तो यस कमेंट कीजिए। आपको लग रहा है, क्यों ऐसा लग रहा होगा हम आपको बता देते हैं, क्योंकि ज़्यादा लोगों के दिमाग में देखिए चल रहा हो कि वर्णमाला होना चाहिए। क्या होना चाहिए? वर्णमाला। लेकिन यह गलत है, वर्णमाला नहीं होगा। वर्णमाला के लिए होता है, जानते हैं क्या चाहिए? वर्णमाला के लिए होता है कि वर्णों के समूह को क्या कहते हैं, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं, तो वर्णों के समूह को हम लोग वर्णमाला कहते हैं। लेकिन यहाँ एक नया चीज़ है, वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहा जाता है? ठीक है, मतलब वर्ण मीन्स यहाँ पर क्या हो गया, अक्षर हो गया। तो अक्षरों के यहाँ पर सार्थक समूह को क्या कहते हैं? तो अक्षरों जहाँ अक्षर मिलते हैं उसको हम लोग शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? जब कई अक्षर आपस में मिल करके एक सार्थक समूह बनाते हैं, माने सार्थक शब्द बनाते हैं जो पढ़ा जाता है, तो उसको हम लोग शब्द कहते हैं। इसलिए वर्णों के सार्थक समूह को यहाँ पर बी नंबर में आपको शब्द लिखा हुआ है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर हो गया ना कि डाउट है आपको? डाउट नहीं रहना चाहिए, शब्द होगा। ठीक है, दिगंबर में प्रयुक्त संधि का नाम है, दिगंबर में प्रयुक्त संधि है कौन सा आपको बताना है। ठीक है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या कोई नहीं। ठीक है, इसके लिए हम क्या करेंगे बताइए। दिगंबर को जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो दिक और जोड़ क्या आएगा, अंबर। दिक जोड़ अंबर, ये हो जाएगा आपका दिगंबर। ठीक है, तो दोनों में व्यंजन है इसलिए यह व्यंजन संधि हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला, प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद क्या है? प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद क्या है आपको बताना है। ठीक है, प्रत जोड़ उपकार, प्रति जोड़ उपकार, प्रति जोड़ उपकार या प्रति जोड़ अपकार क्या होगा। ठीक है, तो प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद जो होता है वो होता है प्रति जोड़ उपकार। क्या होता है? प्रति जोड़ उपकार, प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद होता है, ठीक है। प्रति जोड़ उपकार जो है प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद होता है। क्लियर हो रहा है ना? किसी को कोई डाउट है, जिसको भी डाउट है वो हमें कमेंट कीजिए और उनका जवाब हम यहाँ पर देंगे, ठीक है। आपको डेली हम यहाँ पर देखिए हिंदी समाप्त कर दिए हैं, आपको हिंदी का प्रैक्टिस सेट एक शाम को लगा दे रहे हैं, आप सभी इसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा और उसके बाद टेस्ट सीरीज चलेंगे जिसमें भी आएगा। अब आप कितना सही करते हैं वो आप पर निर्भर करेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, क्या राम प्रश्न पूछता है या किस प्रकार का वाक्य है, आपको बताना है, ठीक है। क्या राम प्रश्न पूछता है या किस प्रकार का वाक्य है बताना है, ठीक है। देखिए वाक्य में नकारात्मक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, आदेश सूचक वाक्य या विस्मयादिबोधक वाक्य, ठीक है। तो देखिए वाक्य जब आप पढ़े होंगे तो आप देखिएगा जिस वाक्य में नहीं लगा हुआ रहता है, जिस वाक्य में बीच में कहीं भी नहीं लगा हुआ रहता है तो उसको नकारात्मक वाक्य कहते हैं, ठीक है। तो क्या राम प्रश्न पूछता है, ये नहीं नहीं है इसलिए नकारात्मक नहीं होगा। अगला देखिएगा प्रश्नवाचक क्या होता है। जिस वाक्य में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ रहता है या प्रश्नवाचक शब्द क्या, कब, कौन, कैसे लगा हुआ रहता है, तो ये प्रश्नवाचक वाक्य कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रश्नवाचक वाक्य कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर जो आपको प्रश्न दिया गया है उसमें क्या राम प्रश्न पूछता है, हंसुआ छाप यानी प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है, ठीक है। तो जिसमें प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है, जिसमें क्या, कब, कौन, कैसे लगा हुआ है, वो प्रश्नवाचक वाक्य के अंतर्गत चला जाएगा। तो यह वाक्य जो है आपका प्रश्नवाचक वाक्य है। क्लियर। अगला देखिएगा, यथाशक्ति में कौन सा समास है, आपको बताना है कि यथाशक्ति में कौन सा समास है, ठीक है। बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, अव्ययी समास, कर्मधारय समास, ठीक है। देखिए यथा से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हो, यथा से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हो, वो सभी को आप अव्ययी भाव समास में डालिएगा, क्योंकि यथा से जुड़ी हुई चीज़ें ही अव्ययी भाव में जाएगी, ठीक है। तो यथा वाली चीज़ें जितनी भी आएगी सबको अव्ययी भाव समास में डालिएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न एक आता है यथा वाला, तो आप सभी एक बार दिमाग में रख लीजिएगा कि यथा से जुड़ा हुआ जो भी शब्द है उसको हमको बहुव्रीहि अव्ययी भाव समास में डालना है, ठीक है। यथा से जुड़ी हुई चीज़ें है तो उसको अव्ययी भाव समास में हमको डालना है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। गायक का सही संधि विच्छेद है गा जोड़क, गै जोड़क, गे जोड़क, गै जोड़क, ठीक है। क्या होगा गायक का सही संधि विच्छेद, ठीक है। देखिए गायक का यहाँ पर जो सही संधि विच्छेद है वो आपका हो जाएगा गै जोड़ अक। क्या होगा? गै जोड़ अक होगा और उसको हम लोग कहेंगे गायक। क्या कहेंगे? गायक, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, वाह, हम लोग मैच जीत गए, यह किस प्रकार का वाक्य है? ठीक है, वाह हम लोग मैच जीत गए, यह किस प्रकार का वाक्य है? विस्मयादि बोधक वाक्य, नकारात्मक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, आदेश सूचक वाक्य। ठीक है, चलिए क्या करके बारी बारी से इस वाक्य को हम आपको दिखलाते हैं, ठीक ना। देखिए, नकारात्मक वाक्य में नहीं लगा हुआ रहना चाहिए था, इस वाक्य में कहीं भी नहीं है, इसलिए यह गलत है। प्रश्नवाचक वाक्य में क्या होता है? प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ रहता है, इस पे इस वाक्य में कहीं भी प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है, इसलिए प्रश्नवाचक भी गलत होगा। आदेश सूचक वाक्य में किसी में आदेश दिया जाता है, इसमें कुछ आदेश नहीं दिया गया है, ठीक है, इसलिए ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब एक ही बचा विस्मयादि बोधक वाक्य। तो विस्मयादि बोधक चिन्ह में क्या होता है? जिस वाक्य में खुशी, आश्चर्य, दुख का भाव व्यक्त हो रहा होगा और उसके साथ देखिए ये विस्मयादि बोधक चिन्ह है, इस तरह का चिन्ह जो होता है वो विस्मयादि बोधक चिन्ह होता है, उसके साथ में विस्मयादि बोधक चिन्ह लगा हुआ रहता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? विस्मयादि बोधक वाक्य कहते हैं। ठीक है, उसी को हम लोग विस्मयादि बोधक वाक्य के अंतर्गत लेते हैं। क्लियर हो गया होगा ना विस्मयादि बोधक। अब आपको कोई डाउट है? नहीं डाउट है, ठीक है, उसका चिन्ह याद कर लीजिएगा, जहां भी वह चिन्ह लगे आप विस्मयादि बोधक वाक्य में डालिएगा। ठीक है, चलिए अब देखिएगा, दशानन में कौन सा समास है? दशानन में कौन सा समास है? ठीक है, अव्ययी भाव, कर्मधारय, बहुव्रीहि या द्विगु। ठीक है, देखिए एक चीज तो हमें याद आता है, आप लोगों को भी याद आता होगा कि द्विगु, द्विगु माने द्विगु माने दो, द्विगु माने दो, और ये संख्यावाचक है, दो तीन क्या है? ये संख्यावाचक है। तो संख्यावाचक जितना भी समास में लगा हुआ रहता है उसको हम लोग किस में डालते हैं? द्विगु में डालते हैं। ठीक है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ याद रखना है कि संख्यावाचक होते हुए भी वह संख्यावाचक कभी नहीं होता है ना, वह कभी द्विगु नहीं भी होता है। तो किस केस में नहीं होता आपको बताना है। तो वह केस होता है जब उसका विशेष अर्थ निकल जाए, जब उसका विशेष अर्थ निकल जाए तो वह द्विगु में न जा करके बहुव्रीहि में जाता है। क्लियर हो गया ना। अब देखिए यहाँ पर दशानन है, दशानन का मतलब है दस हो आनंद जिसका, दस हो आनंद जिसका, ठीक है, आनंद मुख यानी दस मुखी। तो अब देखिए दस है तो इसको आप द्विगु में डाल सकते थे, लेकिन नहीं, क्योंकि दस हो आनंद जिसके दशानन, और उसको हम लोग जानते हैं किसको? रावण को। किसको जानते हैं? रावण को जानते हैं ना। तो इसका देखिए विशेष अर्थ निकल गया, इसलिए दशानन को आप यहाँ पर अति किसमें डालेंगे? तो आप डालेंगे बहुव्रीहि में, द्विगु में नहीं डालेंगे। क्लियर हो गया ना। तो इस चीज़ को देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बहुत डाउटेबल आता है, आप सभी इसको अच्छा तरह से देख लीजिएगा, हमने अच्छा तरह से बता दिया। और ऐसे आप समास का वीडियो देखना चाहते हैं तो समास का पूरा नोट्स और वीडियो पीडीएफ सब कुछ आपको करा दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा।
देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वैसा समास जो संख्यावाचक हो लेकिन यदि उसके साथ उसका विशेष अर्थ निकलता हो तो बहुव्रीहि समास होगा, ठीक है। अब आप हमें बताइएगा कि समास के कितने भेद होते हैं, आपको कमेंट करके बताइएगा कि समास के कितने भेद होते हैं। आपके लास्ट प्रश्न देखिए, आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट होगा, जो भी शिक्षक आपके संपर्क में है अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो उनको जल्द से जल्द जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि टेस्ट सीरीज आपकी प्रारंभ होने जा रही है बहुत ही जल्द। मैं इसका घोषणा कर दूंगा एक दो दिनों में, इसलिए आप जल्द से जल्द जोड़ लीजिए एक दो कैंडिडेट जो भी आपको मिल रहे हैं, क्योंकि आपका टेस्ट सीरीज यहाँ से माफ हो सके, ठीक है। वीडियो के अंदर जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।